तो चलिए हम लोग अपने इम्यूनिटी सिस्टम को और हरिद्रा और Nidra को गहराई से समझने की चेष्टा करते हैं। तो फ्रेंड्स, इम्यूनिटी सिस्टम एक बहुत बड़ा, अब ये इसको सिस्टम क्यों कहते हैं, ये ऑर्गन क्यों नहीं है? क्योंकि ये बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों का एक गठबंधन है। बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें एक साथ मिल करके इम्यूनिटी सिस्टम को बनाती है और ये इम्यूनिटी सिस्टम एक दूसरे की मदद करके बहुत ही सक्रिय रूप से चलता है। और इसको सही तरीके से चलने के लिए बहुत सारे इसमें स्टेप्स हैं, बहुत सारे इसमें अलग-अलग स्टेज पे अलग-अलग तरह के फंक्शंस परफॉर्म होते हैं, जिसको आज हम थोड़ा सा गहराई से जानेंगे कि ये किस तरह से होते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले कुछ डेफिनेशन समझ लेते हैं। इम्यून सिस्टम बेसिकली एक सेल्यूलर और मॉलिक्यूलर कंपोनेंट्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं इम्यूनिटी के लिए। अब इम्यूनिटी क्या होती है? हमारे शरीर को इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करने के लिए, हमारे शरीर को आ, किसी भी तरह की गड़बड़ी से रोकने के लिए या बचाने के लिए इम्यूनिटी सिस्टम अपना काम करता है। अब फिजियोलॉजिकल फंक्शन जो है इम्यूनिटी सिस्टम का, वो डिफेंस है फॉरेन माइक्रोब्स के इन्फेक्शियस जो कीटाणु होते हैं उसके अगेंस्ट में हमें प्रोटेक्ट करने में मदद करता है। फिजियोलॉजिकल फंक्शन यही है कि वो इम्यून सिस्टम अपने इन्फेक्शियस माइक्रोब से हमें बचाता है और चाहे वो नॉन इन्फेक्शियस हो चाहे वो इन्फेक्शियस हो, उन कीटाणुओं को दूर रखता है, वो हमारे शरीर से दूर रखता है। और अगर शरीर में जाने अनजाने में आ भी जाए तो उसको बाहर धकेलने में या उसको शरीर को उससे निजात पाने में मदद करता है। उसके कई सारे अलग-अलग तरीके हैं जिसके बारे में आज हम थोड़ी बहुत बातें भी करेंगे। इम्यून रिस्पॉन्स क्या होती है? ये इम्यून रिस्पॉन्स एक बहुत ही पेचीदा चीज़ है वैसे तो देखा जाए तो, लेकिन ये इम्यून रिस्पॉन्स अगर बहुत ज़्यादा हो जाए या बहुत कम हो जाए तो हमारे शरीर को दिक्कत हो सकती है, समस्या हो सकती है। अभी क्या है कि जो कलेक्टिव कोऑर्डिनेटेड रिस्पॉन्स है फॉरेन सब्सटेंसेस के प्रति, आपने सांस ली, बहुत सारे अलग-अलग कीटाणु आपके शरीर के अंदर चले गए, आपने <clears throat> किसी ने आपके आसपास छींका, किसी ने आप, आपके आसपास सिगरेट पी, तो वो सिगरेट का धुआँ या वो फैक्ट्री का केमिकल, वो फैक्ट्री का धुआँ या वो गाड़ी का धुआँ आपके सिस्टम के अंदर चला गया। अब ये जो सिस्टम के अंदर चला गया वो आपके शरीर के अंदर जाके काफी सारा नुकसान पहुँचा सकता है। तो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम का काम यह है कि उसको न्यूट्रलाइज कर दिया जाए। जैसे कि अगर आ, कोई मान लीजिए दुश्मन आ, के आ, दुश्मन अगर सरहद पार करके दुश्मन का सिपाही अगर हमारे आ, सरहद में आ जाता है तो हमारे सिपाही क्या करते हैं, उनको मार गिराते हैं या उनको पकड़ लेते हैं। दोनों तरीके से आ, मतलब ये ये काम करते हैं। हमारे इम्यूनिटी सिस्टम का भी ठीक वैसा ही काम है। हमारे शरीर के अंदर जब कोई भी बाहरी तत्व आ जाता है जिसको शरीर नहीं पहचानता या जिसको शरीर आ, मानता है कि ये नुकसानदेह है शरीर के लिए, तो वो या तो उसको मार गिराता है या तो उसको पकड़ के आ, एक प्रक्रिया है वो करता है, वो आगे चल के बताते हैं कि वो क्या है। तो आ, इम्यूनोलॉजी क्या होती है? ये एक स्टडी है, ये एक पढ़ाई है सेल्यूलर और मॉलिक्यूलर इम्यून मैकेनिज्म की, कि ये मैकेनिज्म काम कैसे करती है, ये प्रोसेस कैसे चलता है, ये प्रोसेस किस तरह से काम करता है। अभी ये प्रोसेस में मूल तौर पे दो भाग हैं। पहला भाग ये है कि ये सेल्फ और नॉन सेल्फ के बीच में डिफरेंस क्रिएट करना। नेचुरल सब्सटेंस कौन सा है, अननेचुरल सब्सटेंस कौन सा है, कौन सा सब्सटेंस नुकसानदेह है और कौन सा सब्सटेंस शरीर के लिए फायदेमंद है, इस चीज की पहचान करना एक बहुत ही टफ प्रक्रिया है, एक बहुत ही मुश्किल काम है। ये हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत आसानी से परफॉर्म करता है और पहचानने के बाद कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है, इस चीज को पहचानने के बाद वो जो नॉन सेल्फ है, यानी कि जो शरीर के लिए अच्छा नहीं है या शरीर के अंदर जाने अनजाने में चला गया है, उसको शरीर से दूर करने का काम भी इम्यूनिटी सिस्टम का ही है। अब इम्यूनिटी सिस्टम मूल तौर पे क्या करता है, हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करता है बैक्टीरिया से, वायरस से या किसी भी तरह के फॉरेन इन्वेडर से। वो प्रोटोजोआ हो सकता है, वो एल्गी हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है। माइक्रोबॉडीज बहुत विभिन्न प्रकार की होती है। ये सारी की सारी माइक्रोबॉडीज में से कुछ भी अगर आपके शरीर के अंदर चला जाए तो वो अपना संक्रमण कर सकते हैं शरीर के अंदर, आ, मतलब कोई भी विकार उत्पन्न कर सकते हैं, कोई भी शरीर के को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो वो होने से शरीर को ये प्रोटेक्ट करता है, ये सुरक्षा प्रदान करता है। इसके अलावा ये कुछ केमिकल से बना हुआ होता है हमारा इम्यूनिटी सिस्टम, और ये जो केमिकल्स हैं ये सेल को आ, आ, मतलब ये आ, जो केमिकल्स हैं वो सेल को अटैक करते हैं एंड इंटरैक्ट करते हैं अपनी बॉडी के साथ। ये इम्यूनिटी सिस्टम जो भी नुकसानदेह चीज शरीर के अंदर घुसी उसको आक्रमण करती है, उसको न्यूट्रलाइज करती है, उसको नेस्तो नाबूद करने में शरीर की मदद करती है। और ये कुछ केमिकल से बने होते हैं जो आपस में कम्युनिकेशन भी बनाए रखते हैं, आपस में इनका कोऑर्डिनेशन, आपस में इनका तालमेल भी अच्छा बना हुआ रहता है। तो ये तालमेल के लिए हमें अलग न्यूट्रिशन चाहिए और अलग-अलग चीजों के लिए, अलग-अलग स्टेज के लिए अलग-अलग न्यूट्रिशन चाहिए, जिसके बारे में अभी हम बात करने वाले हैं। ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हमारा स्किन है जो कि इन्वेडर्स को ब्लॉक करता है। हमारी स्किन, हमारी त्वचा के ऊपर भी ऐसी एक सुरक्षा कवच है जो कि बाहरी आक्रमणकारियों को हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करने से रोकती है। इसके अलावा स्किन के बाद जो इनर मैकेनिज्म है वो टी सेल और बी सेल का है, जो कि हमारी वाइट ब्लड सेल्स होते हैं और ये हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करते हैं। ये जो आज मैं बताने वाला हूँ ये थोड़ा सा पेचीदा है, आप इससे घबराइए मत, ये थोड़ा टेक्निकल सब्जेक्ट है, लेकिन इसको एक दो बार जब हम कर लेंगे तो आप इसको बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आ, मैं भी नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड से हूँ, मैं डेबिट क्रेडिट का स्टूडेंट हूँ, अकाउंटेंसी का स्टूडेंट हूँ। अगर ये मैं समझ सकता हूँ तो ये आप भी समझ सकते हैं। आ, मैं इसको जितना भी सरल हो सके उस सरल भाषा में आपको बताने की कोशिश करूंगा। हमारे बॉडी का जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो बहुत सारी चीजों से लेकर के बना है, बहुत सारी चीजों से मिलकर बना है।
अकेला वो कोई काम नहीं करता। सबसे पहले हमारे शरीर के अंदर अलग अलग तरह के हॉर्मोन्स होते हैं, एंटीबॉडीज होती हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स होती हैं, बोन मैरो होता है, स्प्लेन होता है, लिम्फेटिक सिस्टम होता है, जो कॉम्प्लीमेंट्री सिस्टम्स होते हैं, थाइमस होता है। आप देखिए कि पेयर्स पैचेस बोलकर एक लेफ्ट हैंड साइड में लिखा हुआ है, ये हमारी आंतों के आंत, आंतों के पास अपेंडिक्स के ऊपर आप देखिए, तो ये क्या है, ये जो पेयर्स पैचेस हैं ये हमारे इंटेस्टिन्स के अंदर कुछ ऐसे नोड्स होते हैं जो कि हमारे शरीर के अंदर जो अच्छे बैक्टीरिया हैं वो अच्छे बैक्टीरिया की तादाद को बढ़ाने के लिए और उस अच्छे बैक्टीरिया की तादाद को रेगुलेट करने के लिए, हमें सूचित करने के लिए कि अच्छे बैक्टीरिया कम है या अच्छे बैक्टीरिया ज़्यादा है, इस ये इसका यही काम है, इसका यही काम है। अभी हमारे साथ विडंबना क्या है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो खाना खाते हैं वो प्रोसेस्ड फूड होता है, वो बहुत ज़्यादा प्रोसेस किया जाता है या वो बहुत ज़्यादा मतलब हीट जनरेटेड प्रोसेस से या बहुत ज़्यादा आप को, कोई भी ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड या जंक फूड, बल्क फूड खाते हैं तो उनका उनके सिस्टम के अंदर ये पायर्स पैचेस भी डीएक्टिवेट से हो जाते हैं, क्योंकि उनके शरीर के अंदर अच्छे बैक्टीरिया की संख्या जो है वो बहुत कम हो जाती है। और बैक्टीरिया की अच्छे बैक्टीरिया की संख्या अगर बहुत कम हो जाए तो आपके शरीर को तरह तरह का नुकसान वो पहुंचा सकती है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारे अलग अलग ऊपर में एडिनॉइड्स हैं, फिर टॉन्सिल्स हैं, ये भी अलग अलग तरह के आपके इम्यून मैकेनिज्म में काम करते हैं। आप देखिए किसी को सर्दी जुकाम होता है तो उसके टॉन्सिल्स जो है फूल जाते हैं, अगर आ, मतलब नाक भी सर्दी जुकाम हो जाता है तो ये क्या है कि ये रोकने की तो का तो पूरा प्रयास करते हैं प्रॉब्लम को, लेकिन क्योंकि ये अपने आप में कमजोर है इस वजह से बाहरी आक्रमणकारी को नहीं रोक पाते हैं और हमें जुकाम हो जाता है, हमें सर्दी हो जाती है, हमें किसी भी तरह का आ, मतलब दिक्कत हो जाती है। बोन मैरो होती है हमारे शरीर के अंदर, बोन मैरो भी अलग अलग तरह के इम्यून मैकेनिज्म को परफॉर्म करती है। हमारे इंटेस्टिन्स भी परफॉर्म करते हैं, हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करने का एक बहुत बड़ा अंग है। पायर्स पैचेस जिसके बारे में अभी मैंने बताया, अपेंडिक्स भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल परफॉर्म करता है हमारे पूरे इम्यून सिस्टम में। इसके अलावा एक सेकेंड, इसके अलावा थाइमस है, थाइमस भी हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे रोल्स परफॉर्म करता है। अगर इन सारी चीज़ों को डिटेल में आपको बताया जाए तो सब्जेक्ट भी बहुत ज़्यादा टेक्निकल हो जाएगा और हो सकता है कि एक साथ आपके समझ में भी कुछ ना आए। तो मैं अभी नाम लेकर आगे जाता हूँ। किसी दिन आपको सिर्फ इम्यूनिटी सिस्टम के ऊपर अगर दो तीन आ, मतलब सेशंस लगातार करेंगे तो तोड़ तोड़ कर बताएंगे कि हर एक का क्या फंक्शन है और वो क्या पर फंक्शन परफॉर्म करते हैं, किस तरह से काम करते हैं।
ब्रोंकस जो है वो हमारे फेफड़े के अंदर एक पार्ट होता है जिसको ब्रोंकियोल या ब्रोंकस कहते हैं, और ये एसोसिएटेड है हमारे लिम्फॉइड टिश्यू से, हमारे लिम्फेटिक सिस्टम का एक पार्ट है। आ, फिर एक्सिलरी लिम्फ नोड्स हैं जो कि हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन का प्रवाह को मेंटेन करने में और ऑक्सीजन को सही तरीके से जगह पे पहुंचाने में आ, काम करते हैं, और भी बहुत सारे और उसके काम हैं। स्प्लेन है और इसके अलावा लिम्फ नोड्स हैं। तो ये सब मिल करके हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बनाते हैं। अब ये सारा इम्यूनिटी सिस्टम तो ये चलिए नाम तो हमने हमने समझ लिया, अब काम क्या है, काम किस तरह से करते हैं ये भी हम समझते हैं। आप देखिए कि मान लीजिए आपके आसपास कोई छींका या आपके शरीर में कट लग गया या आपको छिल गया या जल गया या मान लीजिए आपको मच्छर ने काटा या आपको किसी कीड़े ने काट लिया या इस तरह से कोई भी अगर घटना घटी आपके शरीर के साथ, तो वो क्या है, एक तरह से आक्रमण हुआ आपके शरीर के अंदर। वो बैक्टीरिया का भी हो सकता है, वो वायरस का हो सकता है, पैरासाइट्स का हो सकता है, पोल्यूशन हो सकते हैं, तरह तरह के टॉक्सिन्स हो सकते हैं, फंगाई हो सकती है। ये अलग अलग तरह की चीजें आपके सिस्टम को अलग अलग समय पर अटैक करते हैं, अलग अलग समय पे आपका शरीर इन सारी चीजों के कांटेक्ट में आता है। अब कोई भी तो ऐसा नहीं कह सकता कि नहीं हम तो पोल्यूशन फ्री जोन में रहते हैं, हम तो स्विट्जरलैंड में रहते हैं, हम तो पहाड़ पे रहते हैं, ऐसा तो कोई नहीं कह सकता। जहां पर भी हम रह रहे हैं वो चाहे कम ही केमिकल सही, कम ही आ, आ, मतलब पोल्यूशन सही, लेकिन पोल्यूशन तो है वहां, और वो पोल्यूशन सांस के जरिए अंदर घुसता है, हमारे खाने के जरिए, हमारे पौधे जो कि ऑक्सीजन छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड वहां पर अगर नुकसानदेह है तो वो नुकसानदेह कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करते हैं, और वो कहीं ना कहीं वो पौधे हमारे सिस्टम के अंदर जाते हैं, आज नहीं तो कल सब्जी के रूप में, और अलग अलग तरह के टॉक्सिन्स हमारे सिस्टम के अंदर घुसते हैं। तो ये सारी चीज़ों को न्यूट्रलाइज करने का काम, ये सारी की सारी चीज़ों को आ, मतलब निष्क्रिय करने का काम, आ, हमारे शरीर को नुकसान नहीं पहुंचने देने का काम हमारे इम्यूनिटी सिस्टम का है। और हमारा इम्यूनिटी सिस्टम, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, एक कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है, एक बहुत ही पेचीदा सिस्टम है जो कि एक दूसरे की के साथ कम्युनिकेट करके, एक दूसरे के साथ तालमेल स्थापित करके अपने काम को सही तरीके से परफॉर्म करता है। अब हम समझते हैं कि इम्यूनिटी सिस्टम है किस तरह से, काम किस तरह से करता है। इसके दो पार्ट होते हैं, एक एक्सटर्नल और एक internal immunity system. External immunity system में स्किन होती है, म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, नजल हेयर होता है। आपके नाक में जो छोटे छोटे रेशे हैं, छोटे छोटे बाल हैं, वो बाहरी जो भी चीजें रहती है उसको अपने में चिपका लेते हैं और वो सांस के जरिए अंदर नहीं जाने देते उसको। आपकी स्किन जो है वो भी आपके इम्यूनिटी सिस्टम का एक पार्ट है, वो बाहरी आक्रमणकारी को रोकती है। मैंने जब स्किन की ट्रेनिंग की थी तो आपको बताया था कि स्किन के ऊपर एक एक पतला सा पतला सा ये होता है, आप जब मोबाइल को गाल के साथ चिपकाएँगे और फिर ऐसे करेंगे तो आप देखेंगे कि स्क्रीन के ऊपर बहुत सारी आ, मतलब एक एक लेयर सा चिपक गया। वो आपके स्किन का सुरक्षा कवच है, आपको पता भी नहीं चलता। म्यूकस मेम्ब्रेन है, ये म्यूकस मेम्ब्रेन हमारे मुँह में होता है और अलग अलग तरह से अलग अलग जगह पे होता है ये। ये हमारे स्किन को जहाँ से भी इन, मतलब आउटलेट है या इनलेट है, जहाँ से भी कोई चीज अंदर जा सकती है, चाहे वो नाक से जा सकती है, वो चाहे मुँह से जा सकती है, इन सारी जगहों पे ये म्यूकस मेम्ब्रेन होता है जो कि वो म्यूकस रोकता है आक्रमणकारी को अंदर जाने से। इसके अलावा ये जो एक्सटर्नल के बारे में तो हमने बात कर ली, internal immune mechanism immunological cell से बना हुआ होता है, जिसमें फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस होते हैं और सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस होते हैं। फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस में फैगोसाइट्स होते हैं, जो कि किसी भी बैक्टीरिया, वायरस या प्रोटोजोआ या फंगाई या एल्गाई को आइडेंटिफाई करते हैं कि ये कौन है। आपके घर के गेट पे कोई आता है और वो खटखटाता है तो पहले आप देखते हैं ना कि वो कौन है, उसके बाद आप दरवाजा खोलेंगे। अगर वो कोई अनवांछित तत्व है, वो ऐसा कोई व्यक्ति है जो आप नहीं चाहते कि आपके घर में आए, तो हो सकता है कि आप दरवाजा ही नहीं खोलेंगे। ठीक उसी तरह से फैगोसाइट्स क्या करते हैं कि पहले पहचान करने की चेष्टा करते हैं कि ये जो बंदा है, वो घर में पूछ लेते हैं सबसे, अच्छा ये बंदा क्या पहले घर में आ चुका है? तो बोलते हैं नहीं नहीं ये कौन है, हम नहीं पहचानते। तो वो उसकी एंट्री को वहीं रोक देता है और उसको वहीं पे उसका खात्मा करने का प्रोसेस स्टार्ट कर देता है। इसके अलावा नेचुरल किलर सेल्स होते हैं हमारे सिस्टम के अंदर, जो कि अटैक करते हैं आ, हमारे जितने भी आक्रमणकारी सेल्स होते हैं उनको अटैक करना शुरू करते हैं और उनको म्यूटेट करते हैं, और कैंसर सेल्स को भी मारने में इनका बहुत बड़ा रोल है। तो ये तो हो गया हमारा first line of defence. Second line of defence में टी सेल्स और बी सेल्स होते हैं। आप देखेंगे कि यहाँ पर एक बनाया हुआ है कि उसके हाथ में बंदूक है, टी सेल्स के हाथ में, तो ये मैसेजेस रिसीव करते हैं। फैगोसाइट्स, आप देखेंगे कि बहुत सारे जो युद्ध होते थे पहले भी, उसमें सारी की सारी सेना एक साथ नहीं जाती थी। सेना की अलग अलग टुकड़ियाँ बना देते थे राजा कि पहले ये टुकड़ी जाएगी, फिर घुड़सवार वाली टुकड़ी जाएगी, फिर पैदल सैनिक वाली टुकड़ी जाएगी, फिर हाथियों वाली टुकड़ी जाएगी, फिर रथ वाले सवार वाली टुकड़ी जाएगी। ठीक उसी तरह से ये आपस में कम्युनिकेट करते रहते हैं, आपस में ये तालमेल बनाए रखते हैं। जब फैगोसाइट्स कुछ भी ऐसी चीज नोटिस करता है कि हाँ ये चीज नुकसानदेह है, तो वो टी सेल्स और बी सेल्स को जानकारी पहले से प्रदान कर देता है। टी सेल का फंक्शन अलग है, बी सेल का फंक्शन अलग है। तो जैसे ही टी सेल फैगोसाइट्स के पास से टी सेल को जानकारी मिल जाती है कि कोई ना कोई आक्रमणकारी बैक्टीरिया शरीर के अंदर आ गया है, तो वो क्या करता है, वो उसको मारने लग जाता है, वो उसको किल करना शुरू करता है। और ये अच्छे बैक्टीरिया हैं शरीर के अंदर। ये जो टी सेल्स और बी सेल्स, ये एक तरह के सेल्स हैं जो कि अलग तरीके के बैक्टीरिया बनाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए अच्छे बैक्टीरिया हैं, जो गुड बैक्टीरिया कहे जाते हैं, वो इन सारी चीज़ों को मार गिराने में मदद करते हैं और ये बी सेल्स को भी इन्फॉर्म कर देते हैं। अब बी सेल्स क्या करते हैं? एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करते हैं। आप देखेंगे कि सेल डिवीज़न हमारा कैसे होता है, एक सेल दो सेल में बदल जाती है, फिर दो चार में, और फिर चार आठ में, और आठ सोलह में, सोलह बत्तीस में। तो ये हमारे शरीर के अंदर एक बाइनरी सिस्टम चलता है, जो कि सेल्स के केस में भी उसी तरह से चलता है और बी सेल्स के केस में भी उसी तरह से चलता है। तो बी सेल्स क्या करती है, एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करना शुरू करती है और वो अपने दिमाग में एक मेमोरी रखती है। आप देखेंगे किसी को अगर एक बार चिकन पॉक्स हो गया, किसी को एक बार जिसको मीजल्स कहते हैं, या किसी को एक बार टाइफॉइड हो गया, या किसी को एक बार मान लीजिए कोई बड़ी बड़ा इन्फेक्शियस प्रॉब्लम हो गई, तो वो अमूमन जिंदगी में एक ही बार होती है, क्योंकि शरीर ने एक बार उससे पार पाया है, शरीर एक बार उससे डील कर चुका है, एक बार उससे आ, मतलब आ, जूझ चुका है, तो शरीर जानता है कि अगली बार वो आए तो उसको कैसे जूझना है। तो एक बार अगर आप एक चीज से प्रॉब्लम में पड़ जाएँ तो अमूमन दोबारा वो प्रॉब्लम आपको, आपके शरीर को नहीं होती, क्योंकि आपके शरीर, आपका शरीर सीख जाता है कि वो जो प्रॉब्लम आए उसके लिए करना क्या है, उसके लिए उस, उसके साथ डील कैसे करना है। तो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करती हैं बी सेल्स और मेमोरी स्टोर करके रखती हैं, ताकि आने वाले 10 साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल, 50 साल में अगर वो प्रॉब्लम दोबारा आपके शरीर को हो कभी, तो वो नुकसान ना पहुंचा, नुकसान ना पहुंचा पाए वो प्रॉब्लम, और आपकी टी सेल्स और बी सेल उससे जूझ पाए, उस, उसके साथ लड़ाई करके उस प्रॉब्लम को शरीर में हावी होने से पहले ही बचा पाए। हम बीमार पड़ते आखिर क्यों हैं? पड़ते तब हैं जब ये phagocytes, killer cells, T cells, B cells जूझ नहीं पाती हमारे बाहरी आक्रमणकारी से, या फिर उसको हरा नहीं पाती, या बाहरी आक्रमणकारी जब हावी हो जाता है हमारे शरीर के डिफेंस मैकेनिज्म के ऊपर, जब वो इतना हावी हो जाता है कि वो शरीर के सिस्टम को हरा देता है, तब जाके हम कहीं बीमार पड़ते हैं। अभी हम लोग थोड़ा सा समझते हैं कि ये जो हमारा मैकेनिज्म है उसको थोड़ा और गहराई से समझते हैं। ये ब्लड स्टेम सेल्स होती है, उसके उसके दो हिस्से हैं, माइलॉइड स्टेम सेल और लिम्फॉइड स्टेम सेल्स। इसमें अलग अलग हिस्से होते हैं। ये माइलॉइड स्टेम स्टेम सेल्स क्या होती हैं, ये आपने देखा होगा कि कोई एलएफटी कराता है, लिवर फंक्शन टेस्ट कराता है, तो उसमें बहुत सारी चीजें लिखी रहती है, monocytes, neutrophil, basophil, eosinophil, erythrocytes, megakaryotic platelets, तो प्लेटलेट्स भी होती हैं। तो ये अलग अलग तरह की माइलॉइड सेल्स हैं जो कि अपना फंक्शंस परफॉर्म करती है। आप देखेंगे किसी को कोई भी फंक्शन होता है तो ये सेल्स बढ़ जाती हैं, ये मोनोसाइट्स बढ़ जाते हैं, माइक्रोफेगास बढ़ जाते हैं, न्यूट्रोफिल, बासोफिल, इसोनोफिल, ये सारे आप टेस्ट के रिपोर्ट में देखते हैं ये बढ़ा हुआ है, तो इसका बढ़ना प्रॉब्लम नहीं है।
प्रॉब्लम यह है कि आपके शरीर के अंदर आक्रमणकारी आया, आपके शरीर के अंदर एक अननेचुरल तत्व आया जिससे लड़ने के लिए शरीर ने अपने इन सारे सेल्स को एक्टिवेट कर लिया और ये सेल्स की संख्या शरीर ने बढ़ाई ताकि आकर बाहरी आक्रमणकारी से जो भी इन्फेक्शन आया आपके शरीर के अंदर, जो भी बाहरी प्रॉब्लम आई, उससे शरीर लड़ सके। तो ये सारे आ, का काम है कि ये लड़ सके। अब ये रेड ब्लड सेल्स होती है, इसमें प्लेटलेट्स होते हैं, इसके अंदर मायोब्लास्ट सेल्स होती हैं जो कि अपने आप को मल्टीप्लाई करती है जल्दी जल्दी। जहां भी आपको ये ब्लास्ट नजर आएगा ना, आप समझ लीजिए कि ये मल्टीप्लाई करने वाली सेल्स है ये। आप देखिए आगे चल के ये जो मायोब्लास्ट सेल्स है, ये बैसोफिल, इसोनोफिल और और न्यूट्रोफिल में बदल रही है। ये अपने आप को मल्टीप्लाई कर रही है। अलग अलग तरह के सेना, कोई आ, मतलब ये सेना ये बना रही है, कोई तलवार से लड़ने वाले हैं, कोई बंदूक से लड़ने वाले हैं, कोई भाला से लड़ने वाले हैं, कोई मिसाइल मारने वाले हैं, अलग अलग तरह के ये सैनिक तैयार करती है और ये सैनिक हमारे सिस्टम की सुरक्षा करते हैं। इसके बाद माइलॉइड के बाद लिम्फॉइड सेल का सिस्टम जो है वो आ, आ, ओके, ये टी सेल्स और और बी सेल्स को प्रोड्यूस करता है। टी सेल्स और B cells natural killer cells को प्रोड्यूस करता है और ये इसका फंक्शन मैं अभी आपको थोड़ी देर पहले अभी अभी बताया मैंने। तो ये इसका डायग्राम है और इसको आप कलेक्टिवली व्हाइट ब्लड सेल्स कह सकते हैं, डब्ल्यूबीसी कह सकते हैं। ये जितने भी eosinophil, neutrophil, basophil, B lymphocyte, T lymphocyte, lymphocyte भी कई अलग अलग तरह के होते हैं, तो वो लिम्फॉइड सेल से ही बनते हैं, नेचुरल किलर सेल भी बनते हैं, तो इसको कलेक्टिवली व्हाइट ब्लड सेल्स कहा जा सकता है या ब्लड सेल्स कहा जा सकता है। तो आपको ज्यादा इतना ज्यादा सब कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, ये बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है। आपको कॉन्सेप्ट समझने की जरूरत है, आपको नाम पे ध्यान मत दीजिए, कॉन्सेप्ट पे ध्यान दीजिए। कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आ गया तो बाकी का काम आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। अब माइक्रोफेग का एक स्टेज होता है, या माइक्रोफेग क्या करते हैं कि जो भी इन्फेक्टेड सेल है, जो भी सेल है जिसमें ऑलरेडी नुकसान पहुंच चुका है, उसको निगल जाते हैं। जैसे आपको याद होगा कि बचपन में हनुमान जी ने सूर्य देवता को एक बार निगल लिया था, है ना। तो ठीक उसी तरह से ये जो माइक्रोफेग होते हैं वो भी जो भी इन्फेक्टेड बैक्टीरिया है उसको निगल जाते हैं और निगल के उसको पचाने की चेष्टा करते हैं। ये माइक्रोफेग के अंदर कुछ ऐसे डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं जो कि टॉक्सिन टॉक्सिन भरे डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं। सबसे पहले वो निगलता है और निगलने के बाद उसके शरीर के अंदर या माइक्रोफेग के सिस्टम के अंदर कुछ इम्यूनोटॉक्सिन्स होते हैं, उस टॉक्सिन से वो इन्फेक्टेड सेल को मारने की चेष्टा करता है। अब ये प्रोसेस होता किस तरह से है ये मैं आपको बताता हूँ। ये antigen M H C complex produce करता है और ये प्रोड्यूस करने के बाद ये टी सेल्स को सिग्नल देता है और टी सेल्स अपने आप को बढ़ाना शुरू करती है। टी सेल्स अपने आप को बढ़ाती है, फिर साइटोकाइंस प्रोड्यूस करती है वो, और फिर टी सेल्स अटैक करती है इन्फेक्टेड सेल को और इन्फेक्टेड सेल को हरा देती है। अब अगर टी सेल की संख्या ज्यादा रहे तब तो वो हरा पाएगी, लेकिन अगर टी सेल की संख्या ज्यादा ना रहे तो हराएगी कैसे? तो आपको यही करना है कि टी सेल की संख्या ज्यादा बनी रहे। अब टी सेल की संख्या ज्यादा कैसे बनी रहेगी? अगर आपके शरीर में अच्छा प्रोटीन लगातार जा रहा है, अच्छा अगर आपके शरीर के अंदर प्रोटीन है, अगर एंटीऑक्सीडेंट्स आपके शरीर में भरपूर मात्रा में है, और साथ ही साथ आप एक अच्छा अल्कलाइन बेस बना करके शरीर के अंदर रख सकते हैं एसिडिटी और बेस का, तो अल्कलाइन और और एसिडिटी का, तो इससे आपके सिस्टम को ये सारा फंक्शन, इम्यून रिस्पॉन्स का फंक्शन परफॉर्म करने में सुविधा होती है। अब ये माइक्रोफेग क्या होता है या जो क्या लिखा हुआ है ये भी पढ़ लेते हैं। ये एक type of white blood cells होती हैं, एक तरह की व्हाइट ब्लड सेल्स होती हैं जो इम्यून सिस्टम के का एक पार्ट है, जो कि सबसे पहले निगल जाती हैं जो भी इन्फेक्टेड सेल होती है और उसको डाइजेस्ट कर लेती है और सेल्यूलर डिब्रीज में कन्वर्ट कर देती है। कोई भी फॉरेन सब्सटेंस हो, माइक्रोब्स हो, कैंसर की सेल्स हो, या फिर आ, कोई भी ऐसी चीज हो जो कि शरीर के अंदर नहीं पहुंचना चाहिए, वो शरीर के अंदर एक खास तरह का प्रोटीन शरीर को जब मिलता है तो उस प्रोटीन के जरिए शरीर को हेल्दी बनाए रखती है, सेल की बॉडी को सही तरीके से रखती है और फैगोसाइट्स की संख्या हमेशा बढ़ा के रखती है ताकि कोई भी नुकसानदेह चीज आए तो फैगोसाइट्स उसको खाकर खत्म कर दे। तो ये माइक्रोफेग होती है। ये मेजर हिस्टो कंपैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स नाम का एक चीज एंटीजन होता है। ये देखिए दूसरे स्टेज में antigen M H C complex लिखा हुआ है। अब देखिए जो लोग इस चीज के स्टूडेंट हैं उनको तो ये थोड़ी बहुत समझ में आ जाएगी, आपको सारी की सारी चीजें एक ही बार में नहीं समझ में आएगी। इस चीज को करने के लिए, इस चीज को बनाने के लिए मैंने भी काफी मेहनत की है, पढ़ाई की है। ये करीब करीब महीनों की पढ़ाई के बाद इस तरह की चीज बनाकर आपको दी जा सकती है, क्योंकि ये जो एक एक इमेज आप देख रहे हैं ना, ये एक एक इमेज ढूंढने में कभी कभी एक से डेढ़ घंटा लग जाता है, है ना, एक एक इमेज ढूंढने में, क्योंकि हमें इमेज भी वही यूज करनी होती है जिससे आप तक सही मैसेज पहुंच पाए। अगर ये बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया, ये जो प्रोसेस है वो बहुत कॉम्प्लेक्स है, ये करीब करीब सौ अलग अलग स्टेप्स हैं इसके अंदर और सौ अलग अलग तरीके से ये फंक्शंस परफॉर्म होते हैं। तो अगर हम इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स पिक्चर आपके सामने लेकर के आएंगे तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा। इस वजह से हम कोशिश करते हैं कि सिंपल से सिंपल तरीके से आपको ये चीजें समझ में आए। अब ये हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स क्या होता है? ये कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि आ, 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 साइटो साइटोसोलिक कंपाउंड्स होते हैं। अब ये जो भी इन्फेक्टेड सेल है उसके उसके बाहर साइटोकाइंस को प्रोड्यूस करने में और इम्यून रिस्पॉन्स को इनिशिएट करने में मदद करते हैं। ये क्या करते हैं, इन्फेक्टेड सेल को आगे फैलने नहीं देते और इन्फेक्टेड सेल को मारने की चेष्टा करते हैं, उसके, उसकी ताकत को कम करने की पूरी चेष्टा करते हैं। और ये मिटोसिस का जो प्रोसेस है इसको भी मैं आपको समझाता हूँ। मिटोसिस में टी सेल्स के ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं जिनको पता होता है कि कहाँ जाना है। जैसे रिमोट कंट्रोल कार होती है, रिमोट कंट्रोल कार के अंदर एक, एक मतलब एक एंटीना सा होता है और वो एंटीना रिसीव करता है जो भी सिग्नल रिमोट के जरिए कार के पास पहुंचता है। ठीक उसी तरह से मिटोसिस के जो प्रोसेस में टी सेल्स के ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं, आप देखेंगे कि ये यहाँ पर एंटीना लगे हुए हैं। अब यहाँ पर देखेंगे कि एंटीना लगे हुए हैं, ये एंटीना लगे हुए हैं, ये एंटीना देख रहे हैं, ये जो रिसेप्टर लिखा हुआ है ये जो है एक तरह का एंटीना है जो कि सिस्टम की मदद करता है आगे बढ़ने के लिए। तो अब हम जानते हैं कि टी सेल्स क्या फंक्शंस परफॉर्म करती है। अभी टी सेल्स एक टाइप एक टाइप की लिम्फोसाइट्स हैं, मतलब एक तरह के सेल्स हैं, ब्लड की सेल्स हैं, व्हाइट ब्लड सेल कह सकते हैं, जो डेवलप होती है थाइमस ग्लैंड में और ये फिजियोलॉजिकल इम्यून रिस्पॉन्स को प्रिपेयर करने में मदद करती है। अभी क्या है कि आपके सिस्टम के अंदर डीएनए रेप्लिकेशन का एक मॉडल होता है। अब ये टी सेल्स जाती हैं उसको और वो बता देती हैं कि अरे भाई आक्रमण हो गया, आक्रमण हो गया, चलो चलो तुम लोग ये शरीर के अंदर सैनिक ज्यादा से ज्यादा बढ़ाओ, जल्दी से जल्दी सैनिक की ट्रेनिंग कराओ। तो वो क्या करती है कि इम्यून रिस्पॉन्स एक ग्रुप ऑफ स्पेसिफिक सेल्स होते हैं उसको ये बनाने में और बढ़ाने में शरीर की मदद करते हैं। कि टी सेल्स <clears throat> जो है एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट रोल परफॉर्म करते हैं हमारे कंट्रोलिंग और shaping immune response. Immune response को शेप करने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं। अभी ये क्या करते हैं, variety of immune related functions को ये परफॉर्म करने में मदद करते हैं। ये क्या करते हैं, immune related mediated death cell, cell death, मतलब uh, जो नुकसानदेह सेल है उसको मारने में शरीर की मदद करता है। ये इसको किलर सेल्स भी कहते हैं। अब ये किलर सेल्स साइटोकाइंस को प्रोड्यूस करते हैं जो कि इन्फेक्ट, इन्फेक्ट करते हैं आ, किसी भी नुकसानदेह सेल को और उसको आ, मारने में शरीर की मदद करते हैं। अब देखिए ये जो मिटोसिस का प्रोसेस है इसमें सेल अपने आप को मल्टीप्लाई कर रही है। तो आ, एक सेल किस तरह से आ, दो सेल में बदल जाती है ये हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर कि एक सेल सबसे पहले वो लाल और हल्का नीले रंग का के दो पदार्थ हैं, वो आगे जाके डीएनए को रेप्लिकेट करते हैं और वो चार पदार्थ में बदलते हैं। फिर धीरे धीरे सेल वॉल मतलब सेल एक्सपैंड होती है और एक्सपैंड होके फिर वो चार हो जाते हैं और फिर दो दो अलग अलग टूट जाते हैं और एक सेल दो सेल में बदल जाता है। ये प्रोसेस जितना जल्दी होगा उतने कम बीमार आप पड़ेंगे। ये प्रोसेस जितना तेजी से और जितना कुशलता के साथ शरीर के अंदर कंप्लीट होगा उतना जल्दी, उतनी जल्दी आपके शरीर के अंदर डिफेंस मैकेनिज्म मजबूत हो जाएगा और बाहरी आक्रमण का आक्रमण आक्रमणकारी से लड़ पाएगा। अब टी सेल रिसेप्टर्स होते हैं। टी सेल्स रिसेप्टर्स जो है प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है। अब सोचिए कि टी सेल रिसेप्टर अगर प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है तो शरीर के अंदर अच्छा प्रोटीन तो चाहिए। अगर शरीर को अच्छा प्रोटीन नहीं मिलेगा तो टी सेल रिसेप्टर काम ही नहीं करेगा। इस वजह से हमारे हर हेल्दी शरीर को अच्छे प्रोटीन की आवश्यकता है। तो क्यों? ताकि ये जो इम्यून सिस्टम है अच्छी तरह से फंक्शन कर पाए। और हमारा जो प्रोटीन है वो नेचुरल प्रोटीन है और वो नेचुरल प्रोटीन होने के साथ साथ उसमें मैंगोस्टीन है जो कि ये फंक्शन को बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म करने में शरीर की मदद करता है। तो इसके अलावा जो कॉम्प्लेक्स है, प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है जो कि टी सेल्स के सरफेस में मिलता है और बहुत ज़्यादा गहराई में मैं आपको बताऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अब ये साइटोकाइंस जो होते हैं वो लूज कैटेगरी के होते हैं, लूज कैटेगरी के होते हैं, स्मॉल प्रोटीन होते हैं और सेल के लिए सिग्नलिंग का काम करते हैं। साइटोकाइंस और क्या करते हैं, ये पेप्टाइड्स पेप्टाइड्स होते हैं। पेप्टाइड्स भी बेसिकली प्रोटीन से ही बनते हैं और ये आ, क्या करते हैं, लिपिड बैरियर का काम करते हैं। सेल के सामने एक, एक लिपिड बाइलरी लेयर बना देते हैं और तो आ, ये साइटोप्लाज्म में घुसते नहीं है। आप देखेंगे कि ये जो यहाँ पर बना हुआ है, आप देखेंगे जो साइटोकाइंस जहां पर लिखा हुआ है, छोटे छोटे दाने हैं, ये दाने इन्फेक्टेड सेल के अंदर घुस नहीं सकते। ये उसको बाहर से ही कमजोर बनाने के लिए काम करते हैं और उसके होने वाले डैमेज को रोकने के लिए काम करते हैं और ये रिसेप्टर का भी काम करते हैं। इसी से भेजे हुए सिग्नल जो है वो मिटोसिस में, मिटोसिस के प्रोसेस में टी सेल्स को मिलते हैं, जिसके हिसाब से वो अपने पावर बढ़ा लेते हैं या अपना पावर कम कर लेते हैं। तो बेसिकली ये काफी कॉम्प्लेक्स प्रक्रिया है। और साइटोकाइंस जो होते हैं वो have been shown to be involve in immunomodulating agent का भी काम करते हैं। तो मतलब Imuunity System की ताकत को बढ़ाने या घटाने में उसका बड़ा रोल होता है। तो बढ़ा और घटा तो तभी पाएंगे जब आपके सिस्टम में अच्छा प्रोटीन होगा, तो बढ़ा तभी पाएंगे जब आपके सिस्टम में अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स होंगे। अभी इसी ये जो चीज मैंने आपको बताई, इसी चीज को ये बहुत ही सरल भाषा में बताया हुआ है कि <clears throat> माइक्रोफैग क्या करता है। आप देखिए ये जो पहला है बाईं तरफ जो इम्यून के ठीक नीचे जो डायग्राम है, वो अपना मुंह खोल के जर्म को निगल रहा है और दूसरे वाले फोटो में वो जर्म को पूरी तरह से, जर्म उसके पेट में जा चुका है। ठीक है, अब यहां से दो अलग अलग फंक्शंस परफॉर्म होते हैं। सबसे पहले साइटोटॉक्सिक टी सेल्स को, वो जर्म्स को किल करने के लिए सिग्नल दे देता है कि आप जाइए जर्म्स को किल करिए, अब टी सेल्स का काम है किल करना। इसके अलावा ये हेल्पर टी सेल्स होते हैं, टी सेल्स भी अलग अलग तरह के होते हैं। हेल्पर टी सेल्स को जाके बोलता है कि एंटीजन को बी सेल को जाके बता दो कि आक्रमणकारी आ गया है, अब तुमको एक्टिवेट होना है। तो बी सेल्स क्या करते हैं, अपना रेप्लिका बनाना शुरू करते हैं। बहुत सारे, आपने अगर वो रजनीकांत की रोबोट पिक्चर देखी होगी, रोबो या चिट्टी, उसमें क्या करता है वो बहुत सारे रोबोट अपनी तरह बना लेता है ना। ठीक उसी तरह से बी सेल भी अपने तरह के बहुत सारे बी सेल्स बना लेता है या बहुत सारे इम्यून रिस्पॉन्स के सेल्स बना लेता है और वो बहुत सारी संख्या के साथ जाकर उस कीटाणु को अटैक करते हैं। अब संख्या जिसकी ज्यादा होगी वो जीत जाएगा। अगर अच्छे सेल्स की संख्या ज्यादा होगी तो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम जीत जाएगा। और बाहरी आक्रमणकारी की अगर आ, मतलब अगर शक्ति ज्यादा होगी, तादाद ज्यादा होगी, संख्या ज्यादा होगी और हमारा इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होगा, उसको हम सही प्रोटीन नहीं देंगे, उसको सही एंटीऑक्सीडेंट्स नहीं देंगे, उसको सही न्यूट्रिशन नहीं देंगे, तो स्वाभाविक सी बात है कि इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होगा। अब किसी को रात को सपना तो आएगा नहीं कि आक्रमण कब होने वाला है। इस वजह से हमें ऑल the time हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स, अच्छा प्रोटीन और अच्छा न्यूट्रिशन देना चाहिए। अब ये बी सेल्स क्या करते हैं, बी सेल्स भी अटैक करते हैं एंटी एंटीबॉडीज को। एंटीबॉडीज जर्म मतलब मार्क कर देते हैं कि किसको मारना है, तो ये मार्किंग हो जाती है, तो उसके बाद बी सेल्स के लिए भी आसान हो जाता है और टी सेल्स के लिए भी आसान हो जाता है। जाकर के दोनों एक साथ अटैक करते हैं जो जर्म्स है उसके ऊपर, और जब दोनों एक साथ अटैक करते हैं तो जर्म की फिर ऐसी की तैसी कर देते हैं। ठीक है, अब ये जो वायरस है ये लाइफ थ्रेटनिंग कब बन जाता है? ये वायरस अपने आप में लाइफ थ्रेटनिंग नहीं बनता। कभी-कभी हमारा जो इम्यून रिस्पॉन्स है वो हाइपर इम्यून, हाइपर इन्फ्लेमेशन की वजह से हमारा इम्यून रिस्पॉन्स बहुत ज्यादा उत्तेजित हो जाता है, हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ही ज्यादा ओवर रिएक्ट करने लगता है। जैसे कभी-कभी आप देखेंगे कि अगर आपको भूख लगी हुई है तो छोटी-छोटी चीजों में आपको गुस्सा आ जाएगा। अगर मान लीजिए आप शादीशुदा हैं और मान लीजिए आपकी आ, मतलब वाइफ के कुछ मुश्किल दिन चल रहे हैं महीनों के, तो क्या होगा कि उनको छोटी-छोटी बात पे चिड़चिड़ाहट हो सकता है आए। तो क्या होता है, इम्यून सिस्टम भी जब हाइपर एक्टिव हो जाता है या बहुत जब सेंसिटिव हो जाता है तो इम्यून सिस्टम भी समझ लीजिए ओवर रिएक्ट करता है, इम्यून सिस्टम भी चिड़चिड़ा महसूस करता है। और ये साइटोकाइन स्टॉर्म, ये मतलब वो ज्यादा साइटोकाइन पैदा कर देता है जो कि रिसेप्टर्स का काम ज्यादा करते हैं और इम्यूनिटी सिस्टम ही अपने आप को नुकसान पहुंचाता है। बहुत सारे लोग आप देखेंगे कि उनको दवाई का काम ही नहीं, दवाई काम ही नहीं कर रही है, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। मतलब आमतौर पे जो मार्केट वाली दवाई देते हैं वो काम नहीं कर रही है। हमारे प्रोडक्ट तो किसी भी तरह की दवाई नहीं है, हमारा दवाई से, उपचार से, इलाज से किसी भी तरह के इस चीज से कोई भी लेना देना नहीं है। अभी क्या है, ऐसे में हमें vitamin C, vitamin D, selenium और जिंक की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि अगर ये चीज़ें ना रहे हमारे सिस्टम में तो हमारा इम्यून सिस्टम सही तरीके से फंक्शन नहीं कर पाएगा। हमेशा जितनी भी जरूरत हो vitamin C, vitamin D, selenium और जिंक की, उससे कई ज्यादा तादाद में हमें vitamin C, vitamin D, selenium और जिंक चाहिए। सेलेनियम और जिंक हमारे गोकसुरा में है, सेलेनियम और जिंक हमारे आ, कह सकते हैं आप इसके अंदर है, गोकसुरा के साथ साथ सिगरू में है, आ, इसके अलावा आपके शतावरी में है। ये सारी चीजें होने की वजह से ये शरीर को उन विटामिन और उन मिनरल से लैस करती हैं जो कि हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को सही तरीके से परफॉर्म करने के लिए उसको चाहिए। और at the same time nutrition को जो है आ, ये न्यूट्रिशन को वाइड स्प्रेड नुकसान होने से भी रोकने के लिए हमें न्यूट्रिशन की जरूरत होती है। और जितने भी आ, बड़े लोग होते हैं, जितने भी उम्र दराज लोग होते हैं या जितने वृद्ध लोग होते हैं जिनकी उम्र ज्यादा होती है, उनके शरीर में तो ये विटामिन एंड मिनरल्स की जरूरत नॉर्मल से भी ज्यादा होती है, क्योंकि उनका डिफेंस मैकेनिज्म उम्र के साथ कमजोर पड़ता जाता है। इसके अलावा जब आपको किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन होता है तो व्हाइट ब्लड सेल्स जो हैं इस न्यूट्रिशन को इस्तेमाल करती हैं और और भी बहुत सारी चीज करती हैं व्हाइट ब्लड सेल्स, लेकिन उनमें से सबसे पहले फ्री रेडिकल्स को फ्री रेडिकल्स भेजती हैं शरीर के अंदर। ये फ्री रेडिकल्स भी एक तरह का शरीर का ही बनाया हुआ सिस्टम है जो कि कीटाणुओं को जाके नुकसान पहुंचाती है। ये फ्री रेडिकल्स एक्चुअली कीटाणुओं को नुकसान पहुंचाने के लिए है, लेकिन जब इम्यून सिस्टम हाइपर एक्टिव हो जाता है तो इम्यून सिस्टम क्या करता है कि आ, कीटाणुओं को नुकसान पहुंचाने की जगह वो जो शरीर के अंदर जो फ्री रेडिकल्स पैदा होते हैं वो शरीर को ही नुकसान पहुंचाना शुरू करते हैं। तो जैसे रेडियो की फ्रीक्वेंसी होती है, अगर 93.5 अगर कोई फ्रीक्वेंसी है रेडियो की, तो 93.7 में अगर आप सुनेंगे तो खरखर की आवाज आएगी। ठीक उसी तरह से अगर आपका इम्यूनिटी सिस्टम अगर हाइपर एक्टिव है तो भी नुकसान है, और इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर है तो भी नुकसान है। तो ये आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है कि आपको इम्यूनिटी सिस्टम को अच्छी खुराक देनी है ताकि वो सही तरीके से फंक्शन परफॉर्म कर पाए। और जिन लोगों की उम्र ज्यादा है उनको तो ज्यादा आ, मतलब सुरक्षा की जरूरत है। और जितना ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट आपके शरीर में कम होगा उतना ज्यादा आप ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से, इम्यून सिस्टम के कमजोर होने की वजह से आपको तरह तरह की दिक्कत आ सकती है। तो जो वायरस है, बैक्टीरिया है, वो उतना नुकसान कभी कभी नहीं पहुंचाते जितना हमारा इम्यूनिटी सिस्टम उत्तेजित होकर वो नुकसान हमें पहुंचा देता है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस और जैसे ही शरीर के अंदर होता है तो इम्यून सिस्टम हमारा एक्टिव हो जाता है, और इम्यून सिस्टम अगर ज्यादा ओवर एक्टिव हो जाए तो भी दिक्कत है, और अगर कम एक्टिव हो तो भी दिक्कत है। तो ये जो हमारा इफेक्टिव इम्यून सिस्टम का रिस्पॉन्स है उसको क्रेजी अगर वो चला जाएगा, अगर वो ज्यादा पागल हो जाएगा और वो छटपटाने लगेगा तो हमें बहुत ज्यादा दिक्कत हो सकती है। अभी क्या है कि ये इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़िया रखने के लिए, इसको सही तरीके से परफॉर्म कराने के लिए हमें बहुत सारे तरीके के न्यूट्रिशन चाहिए और वो न्यूट्रिशन हमारे नोवा के अंदर, वो न्यूट्रिशन हमारे इम्यूजैंथ के अंदर, हमारे जैंथ प्रो के अंदर, हमारे अलग अलग तरह से काढ़ायु के अंदर, हमारे हरिद्रा के अंदर, आ, कुछ हद तक Nidra के अंदर मौजूद है, जो कि हमारे आ, अच्छा हेल्थ अथॉरिटीज भी कहती हैं कि हेल्दी ईटिंग बहुत ज़रूरी है और but it is not related to reality. According to several studies, बहुत सारी स्टडीज ऐसा कहती हैं कि अगर आप हेल्दी खाना खा रहे हैं तब भी आपको बहुत तरह के नुकसान हो सकते हैं। अब हरिद्रा के बारे में थोड़ा समझते हैं। अब हरिद्रा करता क्या है? हरिद्रा के अंदर बायोफ्लेवोनॉइड होता है हल्दी का, जो कि बायोफ्लेवोनॉइड जो है उसको कहते हैं कुरकुमिन। अभी क्या है कि ये जिंजर फैमिली का एक पौधा है। ये जो हल्दी होती है वो अदरक के फैमिली से बिलोंग करती है और ये एक ग्राम जो है उसमें 3.5 कैलोरीज होती है। एक ग्राम हल्दी में 3.5 कैलोरीज होती है। अब आ, मजे की बात यह है कि ये एजिंग का प्रोसेस स्लो डाउन कर देता है क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत अच्छी खासी तादाद में होते हैं। अब एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत अच्छी खासी तादाद में होने की वजह से ये इन्फ्लेमेशन को ब्लॉक करते हैं। शरीर के अंदर कोई सूजन है या शरीर के अंदर कोई आ, मतलब हाइपर एक्टिविटी चल रही है, Imuunity System को भी शांत करने में मदद करते हैं। मैं आपको आगे चल के समझाता हूं कि ये कैसे प्रोसेस को परफॉर्म करते हैं। ये आपके लिवर को डिटॉक्सिफाई करने में भी मदद करते हैं, ये आपके ब्रेन को सर्विस करने में, आपकी स्किन को हेल्दी रखने में मदद करते हैं। इसके अंदर एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज भी पाई गई हैं, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज भी इसके अंदर हैं जो कि जर्म्स को किल करती हैं, किसी भी तरह के वो जर्म्स हो। और लेकिन कुछ कैच भी है, कुछ बाधा भी है। बाधा क्या है? बाधा ये है कि अगर आप 100 ग्राम हल्दी खाएंगे तो आपके शरीर के अंदर 8 से 9 ग्राम ही हल्दी एब्जॉर्ब होगी। यानी कि हल्दी अगर आप 100% खाते हैं तो 100% शरीर एब्जॉर्ब नहीं करता, 8-9% ही एब्जॉर्ब करता है। तो बाकी क्या करता है? बाकी बाहर फेंक देता है। तो आप सोचिए हल्दी ऑलरेडी हम कितनी कम मात्रा में खा रहे हैं और अगर वो शरीर के अंदर जाती है तो और भी कितनी कम मात्रा में, जितना खाते हैं उसका सिर्फ 8-9% ही शरीर के अंदर एब्जॉर्ब होता है। तो आप सोचिए कि वो शरीर के अंदर इतना सारा फंक्शन कैसे परफॉर्म कर पाएगा। अभी हल्दी क्या करती है मैं आपको थोड़ा थोड़ा बताता हूँ। फैगोसाइट्स जो है, फैगोसाइट्स के लिए एक साफ इन्वायरमेंट तैयार करती है ताकि फैगोसाइट सही तरीके से पहचान पाए। हल्दी का काम क्या है, हरिद्रा का काम क्या है, ये बता रहा हूं मैं आपको। तो आप मान लीजिए कि अगर आप हरिद्रा ड्रॉप्स ले रहे हैं तो हरिद्रा ड्रॉप्स आपको सिर्फ 8 से 9% वो जो शरीर एब्जॉर्ब कर पा रहा था, वही सिर्फ आपको दिया जाता है, मतलब वो ही Haridra के अंदर है। मतलब होता क्या था कि आप हल्दी खाते तो शरीर पचाता था, जो रख पाता था वही रख पाता था, बाकी तो निकाल देता था। अब ये हमने टेक्नोलॉजी की मदद से क्या किया है कि इसको बाहर ही अलग कर दिया है, जो नहीं पचा सकता शरीर उसको पहले ही अलग कर दिया है, जो पचा सकता है सिर्फ वही दे रहे हैं हम आपको। और वो जब आपके सिस्टम के अंदर जाता है तो वो फैगोसाइटिक रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करता है और वो फैगोसाइट्स को पहचानने में मदद करता है। हल्दी फैगोसाइट्स को पहचानने में मदद करती है कि अच्छे कीटाणु कौन से हैं और बुरे कीटाणु कौन से हैं। वो ज्यादा अच्छी तरह से पहचान पाएगा तो जल्दी से जल्दी पता चलेगा कि अच्छा कौन सा बुरा कौन सा, और जल्दी से जल्दी किलर सेल्स अपना काम कर पाएंगे, जल्दी से जल्दी टी सेल्स और बी सेल्स अपना काम कर पाएंगे। अब नेचुरल किलर सेल्स को क्या कर, क्या, क्या करता है कि ये जो आ, मतलब जो बैक्टीरिया है या जो भी आक्रमणकारी है उसके आ, मतलब उसको मार्किंग करने में भी मदद करता है। ये जो मैंने आपको बताया था कि मार्किंग होती है, यहां पर मार्किंग होती है, है ना, या मार्किंग हो गई। आप देखिए कि एकदम राइट हैंड साइड बॉटम में ये वाई बना हुआ है, वाई उल्टा पुल्टा वाई बना हुआ है। ये वाई मार्किंग के लिए इस्तेमाल होता है। ये मार्किंग करने में भी हर, हर जो Haridra आपकी मदद करेगी और म्यूटेट्स कैंसर सेल्स को मारने में भी मदद करेगी, किलर सेल्स की, और टी सेल्स को, फैगोसाइट्स को बताने में, सिग्नलिंग करने में और बी सेल्स को मल्टीप्लाई करने में भी मदद करती है। आप देखिए यहाँ पर गोलियां, बी सेल्स के पास गोलियां बनी हुई है, तो ये गोलियां और मिसाइल बनाने में भी शरीर की मदद करती है, बी सेल्स को एक्टिव करने में, टी सेल्स को मल्टीप्लाई करने में। ये जितना पूरा का पूरा प्रोसेस है, इस हर प्रोसेस के हर स्टेप में हल्दी का रोल है। रेड ब्लड सेल्स को मजबूत करने का रोल है, अब प्लेटलेट काउंट को बढ़ाने का रोल है, <clears throat> myoblast sales को मल्टीप्लाई करने का, डब्ल्यू बी सी को प्रोड्यूस करने का इसका रोल है। इसके अलावा जो मायोफेज स्टेज में जो वो निगल लेता है, तो निगलने के बाद उसको हज, जो पचा लेता है उसमें रोल है। फिर टी सेल्स को मल्टीप्लाई करने में, रिसेप्टर का काम करने में रोल है। तो ये सारी चीजों में हल्दी एक बहुत अच्छा रोल निभाती है। इस वजह से आपको इम्यूनिटी सिस्टम मैंने इतना डेप्थ में बताया, क्योंकि इम्यूनिटी सिस्टम के हर स्टेप में Haridra ड्रॉप्स का रोल है। अच्छा, ये जो है इसके अंदर किसी भी तरह का कोई भी केमिकल नहीं है, ये स्लो डेस्टिलेशन प्रोसेस से बनाया जाता है। ये हम क्या करते हैं कि पहले घी, जो नेचुरल घी होता है, जो बेस्ट क्वालिटी का घी होता है, उसके साथ हम हल्दी को स्लो प्रोसेस करते हैं, स्लो हीटिंग प्रोसेस के साथ। अब क्योंकि ये स्लो हीटिंग प्रोसेस है, इसकी वजह से इसका नेचुरल इंग्रेडिएंट बिल्कुल भी नष्ट नहीं होता। तो जो हल्के हल्के वेपर निकलते हैं वो एक ग्लास फनल के थ्रू जाके दूसरे इसमें स्टोर हो जाते हैं। आप देखेंगे कि जो देसी घी है उसको हमारे पुराणों में, हमारे आयुर्वेद में बहुत इंपॉर्टेंस दी गई है। अगर आप देसी घी किसी चीज के साथ ऐड कर देते हैं या अगर आप किसी चीज के साथ आ, मतलब प्योर कोई चीज ऐड कर देते हैं तो उसकी एफिकेसी बढ़ जाती है। तो हरिद्रा ड्रॉप्स में भी ठीक उसी तरह से एक गुड फैट के साथ मिल करके ये हल्दी हमें मिलती है और वो गुड फैट को यूज करके हमारा इम्यूनिटी सिस्टम तेजी से मल्टीप्लाई कर सकता है, तेजी से बी सेल्स बना सकता है और तेजी से ये तो करता ही है खैर, पर ये ये क्या करता है कि ये स्लो डिस्टिलेशन प्रोसेस से जो फिल्टर होकर हमारे पास आता है वही हरिद्रा ड्रॉप्स के तौर पे हम देते हैं। और इसको लेने का क्या सही तरीका है, इसको आप दिन में दो बूंद तक ले सकते हैं, दो बूंद से ज्यादा नहीं ले सकते हैं। एक लीटर पानी में एक बूंद डाल के आपको उस लीटर पानी को आपको थोड़ा थोड़ा करके थोड़ी थोड़ी देर में पी जाना है। आपको एक साथ पूरा एक लीटर पानी पीने की जरूरत नहीं है, आप उसको थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा थोड़ा करके ले सकते हैं। ये हरिद्रा जो है आठ एम एल का है और आप देखेंगे कि कोई भी चीज का अर्क जो होता है उसमें उस चीज के बहुत कम में बहुत ज्यादा बेनिफिट्स होते हैं। तो ये हरिद्रा का अर्क है और इसको आ, <clears throat> इसका जो प्रोसेस है वो बिल्कुल आयुर्वेदिक है, जिसकी वजह से ये आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन के तौर पे ये यूज होता है। देखिए, गर्म पानी ठंडा पानी के चक्कर में मत पड़िएगा। ये गर्म पानी के साथ भी पिए तो भी उतना ही काम करेगा, ये नॉर्मल पानी के साथ पिए तो भी इतना ही काम करेगा। ठंडा पानी तो वैसे भी पीना नहीं चाहिए, ठंडा पानी का तो सवाल ही नहीं उठता है। आप रूम टेम्परेचर का पानी भी ले सकते हैं और आप गर्म पानी भी ले सकते हैं, लेकिन आप नॉर्मल पानी के साथ भी पिए तो ये फायदा उतना ही करेगा, क्योंकि शरीर के अंदर जाने के बाद पानी का तापमान तो वैसे भी बढ़ ही जाता है। तो आप हरिद्रा अगर लेते हैं तो इससे और भी बहुत सारी चीजें होती है। आपके हार्मोनल सिस्टम को बैलेंस करने में, आपकी हड्डियों, आपको, आपका जो बोन मैरो है, ये जो मैंने आपको शुरू में दिखाया था, ये जो आपका पूरा का पूरा सिस्टम है, adenoid, tonsil, bone marrow, intestines, Peyer's patches, appendix, और इसके अलावा lymph node, spleen, axillary lymph node, ये सारे के सारे, ये थाइमस और ये सारे के सारे फंक्शंस को दुरुस्त करने में और उसको सही तरीके से सर्विस करने में हल्दी का बहुत बड़ा रोल है। तो हल्दी हमारे इम्यूनिटी सिस्टम के पास, अगर मान लीजिए किसी को कुछ भी इन्फेक्शन हो गया है, किसी को कोई भी इंटरनल, अच्छा हल्दी में एक और खास बात है कि हाइलुरोनिक एसिड पैदा कर सकती है। अगर हल, इसी वजह से लोग हल्दी चंदन का लेप लगाते हैं, आ, या हल्दी को स्किन के ऊपर भी लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? या हल्दी बोल रहा हूं मैं, आ, आ, मतलब <clears throat> हल्दी, हल्दी को स्किन के ऊपर भी लगाते हैं, क्यों? क्योंकि हाइलुरोनिक एसिड पैदा करती है ये, और स्किन को आ, सर्विस करने के लिए हाइलुरोनिक एसिड की बहुत आवश्यकता होती है। हाइलुरोनिक एसिड का एक और भी बहुत बड़ा रोल है कि वो हमारे घुटनों के अंदर जो ग्रीस होती है या जो हमारी हड्डियों के अंदर ग्रीस होती है, उस ग्रीस को पैदा करने में भी हाइलुरोनिक एसिड का एक बहुत अहम भूमिका है। तो ये आपके, अगर किसी को आर्थराइटिस या उससे रिलेटेड तकलीफ है तो उसमें भी ये इम्यूनिटी सिस्टम की मदद करती है उस प्रॉब्लम को एड्रेस करने के लिए, लेकिन ये दवाई नहीं है, ये किसी भी तरह का इलाज, उपचार या किसी भी तरह का ट्रीटमेंट या मिटिगेशन नहीं करती प्रॉब्लम की। तो ये कुछ रोल है हरिद्रा के जो कि वो निर्वाह करती है। और निद्रा में जटामंसी, अश्वगंधा, ज्योतिषमथी, तुलसी, ब्रह्मी, शंखपुष्पी, वचा और मैंगोस्टीन, मिंट, सर्पगंधा, ये सारी चीजें होने की वजह से ये क्या करती है कि हमारे शरीर के अंदर मेलाटोनिन सेक्रेशन बढ़ाती है। मेलाटोनिन जितना ज्यादा सेक्रेट होता है हम उतना ज्यादा रिलैक्स होते हैं, और अगर हमारा माइंड और बॉडी एक साथ रिलैक्स होता है तो हमें नींद आने में मदद मिलती है। इसको लेने का क्या तरीका है, इसको आप एक लंच के बाद और एक डिनर के बाद ले सकते हैं। डिनर के आधे घंटे बाद ले सकते हैं, डिनर के पंद्रह मिनट बाद भी ले सकते हैं। और अगर किसी को स्लीप एपनिया है या इस नींद से रिलेटेड ज्यादा दिक्कत है तो लंच के बाद दो भी ले सकते हैं और वो डिनर के बाद भी दो ले सकते हैं। ये जो हाइपरटेंशन के पेशेंट्स हैं वो नहीं लेंगे इसको, निद्रा को नहीं लेंगे वो लोग। तो ये इस तरीके से आप निद्रा को ले सकते हैं, इससे आपको फायदा होगा। मैं बताना चाहता हूं कि ये नींद की गोलियां नहीं है, इसको लेते ही नींद नहीं आएगी। ये आपके शरीर के नेचुरल मेलाटोनिन सेक्रेशन का जो सिस्टम है उसको बढ़ाएगी धीरे धीरे। आप इसका सही तरीके से प्रयोग करेंगे, आप अपने बिजनेस को आगे लेकर के जाएंगे, यही मैं आशा करता हूँ।